जन्पर संबल की चंदोसी कोतवाली पुलिस ने अबेश शस्त्र फेक्टरी का भांडा फोड करते हुए बारी मातर में बने वो अर्दमने शस्त्र बरामत करते हुए दो अभियुक्तों को गिरफतार किया पुलिस अधिक्षर संबल युमना पैशात के आदेश के अनुपालन में अपर पुलिस अधिक्षर आलोग कुमार जैसवाल के कुछल नेटेशन तता पुलिस छेतर अधिकारी चंदोसी अशो कुमार सिंग के कुछल लेतेत में चलाए जा रहे है अपरादियों की धर अभ्यान में कोटवाली प्रभारी द्रिवेंद कुमार शर्मा ने में पुलिस टीम के चेकिंग के दुरान मुख्विर की सूजना पर संबल रोड पर मित्तल के खेड में बन पड़ी मैंधा फैक्टरी के पास बने कमरे में अवे शस्त्रों का निर्मार करते हुए दो अभ अभ्युक्त शकिल बिलारी कोटवाली छेतर से 128 एकर प्रचली दुराचारी है पकड़े अभ्युक्तों से 11 बने वतीन अर्द बने कुल 14 अवे शस्त्र 10 जिंदक आर्टूस तता हत्यार बनाने के उकरण भी बरामद हुए इस दिशिमें पुलिस छेतर आदिकारी चंदोस अश्क कॉमार शिंदक श्र्मा को मुक्पिर से सूछना मिलीकि जिसके बाद कज़वाली प्रभारी ने चापा मार कर दो अभ्यूक्तों को गिरफ्तार के अभ्यूक्तों से पूस्तार में उन्हों ने बताया कि वे इन हत्यारों को बंदूग को 12 315 बोर के तमंचे को 6 छे बारा बोर के तमंचो को 45 सो रुपे में बेज कर आर्थिक लाफ प्राप्स करते थे आज पंदरा तारी को पंदरा नो तो हजार बीच को एसे चो जिवन कुमा सर्मा चेकिन में थे इसी दौराने में तो सुचना मेली कि कुछ लोग चंदोशी संभल रोट पे एक मिक्तल जी का कोई खेथ है वहाँ पे मैंथा फेक्ट्री का बनानी को फेक्ट्री थी जो अभी समबंद है उस कमरे में कुछ लोग वहाँ पे असलहा का निर्मान करा रहा हैं इस सुचना पूरी टीम के साथ लाटी घहरा गंदी किये जिनके पास से कुल मिला के अजवने और बने मिला के तेरा सुलह बरामद हैं और कुछ का तूर्षी मिले हैं जब इनों ने का नाम पूछात एक ने अपना नाम सखीर बताया और दूसरे का नाम सटबीर है सकीर के ऊपर भी बिविने ठानों में अलग-अलग करीब आधार दर्जन मुकर्द में हैं इनको यह जब इनसे फूर्ष चाज की गई पिनों बताये कि साब हम लोग अपने एक आर्थिक लाव के लिए ये काम कर रहे हैं और आने वाले समय में चुनाव में या उसके पहले भी जिनको आउसकता होती हम उनको बेज देते हैं जिससे हमको कुछ पैसा मिल जाता है और यहां पर हम लोग कोई डर नहीं है चुकि एकांत में जंगल में एक खेच कमरा बना हुआ था इसलिए हम लोग काम्यार कर रहे थे और बना बना के सप्लाइए करते हैं अब इनको टीम द्वारा पकड़ लिया गया है पकड़ने के बाद इनके उपर दिधिक करवाई की जानी है